यहाँ पर मेंशन किया हुआ है जल विहार बुका और इसके अंदर में क्या क्या चीज़ आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर सारे चीज़ मेंशन किया हुआ है।
तो ये जगह देखिए काफ़ी सुंदर सा लग रहा है और यहाँ पे मतलब रुकने की व्यवस्था भी है। अगर आप रुकना चाहते हैं तो यहाँ पर आप रुक सकते हैं।
Hello friends, welcome back my YouTube channel Lalit Dewangan में आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। तो गाइज अभी मैं आप लोग को लेकर जा रहा हूँ जल विहार बुका करके जगह का नाम है। बहुत ही अच्छी जगह है। अंबिकापुर से कटघोरा वाले रूट पर जा रहा था तो आधे रास्ते में यहाँ पर ये देख सकते हैं पीछे बोर्ड नज़र आया है, उस साइड के एरिया में भी लगा हुआ है। तो वहाँ से मुझे पूरा जानकारी मिला हुआ है और आसपास के लोगों से पूछताछ किए हैं तब जाके हमको पता चला है। तो चलिए अब यहाँ से कितना दूर है देखते हैं, कंटिन्यू इसी रोड को करना है। यहाँ पर मेंशन किया हुआ है जल विहार बुका और इसके अंदर में क्या क्या चीज़ आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर सारे चीज़ मेंशन किया हुआ है। ग्लास हाउस, लेक हाउस है और इधर है टेंट हाउस करके और हसदो हाउस। और इधर आप जाएंगे तो सीधा है अंबिकापुर। अंबिकापुर यहाँ से लगभग 130 से 140 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है। और ये वाला रूट पर अगर आप जाते हो तो आपको पड़ेगा कटघोरा, तो कटघोरा से आप आ सकते हैं। और उसी बीच में यहाँ पर बोर्ड पर मेंशन किया हुआ है जल विहार बुका करके। इसी रूट को अपने को कंटिन्यू करना है। अब देखते हैं यहाँ से कितना दूर है। गाइस हमने यहाँ पे टिकट ले लिया है बाइक का, यहाँ पे 20 रुपीज़ लिया हुआ है। और जहाँ पे मैं आप लोग को दिखलाया था वहाँ से लगभग ये 3 किलोमीटर अंदर है। उसके बाद यहाँ से आपको 1 किलोमीटर अंदर और जाना पड़ेगा। और यहाँ पे जब भी आते हो ना तो आपको टिकट लेना पड़ेगा। अगर आप बाइक से आते हैं तो आपको 20 रुपये देना पड़ेगा, अगर आप कार से आते हो तो आपको 50 रुपये देना पड़ेगा। फाइनली गाइस मैं पहुंच चुका हूं। ये है बुका लेक। मैं अभी फर्स्ट टाइम आ रहा हूं। अगर आप आना चाहते हैं आप बिल्कुल यहाँ पे पहुंच सकते हैं। अगर आप कटघोरा से आना चाहते हैं तो कटघोरा से भी आ सकते हैं। अगर आप अंबिकापुर से आना चाहते हैं आप अंबिकापुर से आते हैं। कटघोरा से यह लगभग कितना दूर होगा भैया? हाँ, 35 किलोमीटर है। अगर कटघोरा से अगर आप आते हो तो आपको यह 20 से 25 किलोमीटर समथिंग पड़ेगा। तो यहाँ पे फैमिलीज पहुँचे हुए हैं। अगर आप भी इसी तरह से अगर आना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं। और ये खूबसूरत सा ये लेक है। चलिए अब मैं आप लोग को पास से दिखलाने वाला हूँ।
तो यहाँ पर लिखा हुआ है आरक्षित वाहन ही अंदर प्रवेश करे। यहाँ पर हम लोगों ने अपना बाइक रख दिए हैं और भैया भी आए हैं घूमने के लिए और कुछ फैमिलीज़ को लेकर यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। चलिए अंदर चलते हैं और यहाँ से देख सकते हैं आप बहुत ही खूबसूरत सा ये लग रहा है। चारों तरफ आप देख सकते हैं पूरा उस साइड के एरिया में पेड़ पौधे ही नज़र आ रहे हैं। और हम लोग इस वाले रूट से होते हुए आए हुए हैं। जहाँ पे मैं आप लोग को दिखलाया था स्टार्टिंग में, वहाँ से लगभग ये 5 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है। उस साइड भी अपन चलेंगे, पहले ये वाला जगह कवर कर लेते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे चलेंगे। देखते हैं सामने में क्या चीज़ बना हुआ है। अगर बोटिंग की सुविधा है तो बोटिंग भी करेंगे। तो ये जगह देखिए काफ़ी सुंदर सा लग रहा है और यहाँ पे मतलब रुकने की व्यवस्था भी है। अगर आप रुकना चाहते हैं तो यहाँ पर आप रुक सकते हैं, जैसे कि ये सामने बना हुआ है। प्राइस वगैरह की बात करें तो सामने जाकर ही आप लोग को मैं बतला पाऊँगा। और इस जगह का आनंद आप बिल्कुल ले सकते हैं। सच में बहुत ही प्यारा लग रहा है, चारों तरफ पेड़ ही पेड़ नज़र आ रहा है। फ़ोटो क्लिक करा रहे हैं भाई लोग आए हुए हैं। कार से आना चाहते हैं तो आप कार से भी पहुँच सकते हैं, अगर आप बाइक से आना चाहते हैं तो आप बाइक से आ सकते हैं। अगर आप यहाँ पर रुकोगे तभी आपको कार को अंदर परमिशन मिलेगा, नहीं तो फिर वहाँ पे आपको सामने में बैरियर लगा हुआ है, उसके आगे जस्ट आपको रखना पड़ेगा। तो मैं आप लोग को इस साइड से लेकर आया हूँ और यहाँ पे आप सामने में देख सकते हैं, ये जो आपको दिखाई दे रहा है सामने में, ये फिश पकड़ने के लिए बनाया हुआ है। इसको अभी इस जगह पे बांध के रखे हुए हैं रस्सी के द्वारा। इसको अगर ले जाना चाहेगा तो कहीं पे भी ले जा सकता है, बीच में, साइड में, उस साइड में, तो कहीं पे भी ले जा सकता है। बोटिंग वाला सेक्शन उस तरफ मुझे नज़र आ रहा है, तो उस साइड भी अपन चलेंगे। आसपास का एरिया अगर आप देखेंगे तो पूरा आपको देख सकते हैं पेड़ पौधे ही नज़र आ रहा है। इस साइड के एरिया में है, टापू भी बना हुआ है। बोटिंग अगर करेंगे ना तो अच्छा लगेगा, यहाँ पे मज़ा आने वाला है। और अभी मैं टाइम की बात करूँ तो अभी 11 बज चुके हैं। उस साइड में भी नज़र आ रहा है सामने में, सेम ऐसी वहाँ पर भी रखा हुआ है। चलिए, यहाँ पे कॉटेज भी बना हुआ है। कॉटेज आप लोग को दिखा देता हूँ। अगर आप लोग यहाँ पे आना चाहते हैं, यहाँ पे एक दिन के लिए अगर रुकना चाहते हैं और इस जगह का आप आनंद लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप बिल्कुल रुक सकते हैं। चलिए मैं कॉटेज आप लोग को थोड़ा बहुत दिखा देता हूँ और क्या प्राइस है, तो ये चार्जेस मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। ये देख सकते हैं खूबसूरत से बना हुआ है, एक ही कॉटेज नज़र आ रहा है यहाँ पे, मतलब एक कितना रूम है वो तो मैं आपको दिखलाने वाला हूँ। तो गाइज़ ये है कॉटेज और खूबसूरत से बना हुआ है। फर्स्ट रूम ये है, आप देख सकते हैं सामने में, और दूसरा रूम उस साइड के एरिया में है। यहाँ पे ये देखिए ऑफिस भी बना हुआ है अंदर में, आप देख सकते हैं। और ये सामने रूम है और यहाँ पर बैठने के लिए मस्त चेयर वगैरह लगे हुए हैं। तो गाइस जो पीछे आप लोग को दिखाई दे रहा है ना कॉटेज, यहाँ पे अगर आप रुकना चाहते हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पे रुक सकते हैं। आपको 12 घंटे का आपको यहाँ पे 4000 रुपये पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप सामने में बात कर सकते हैं या इसका कोई ऑफिस होगा तो वहाँ पर भी आप पूछताछ कर सकते हैं। तो आपको मैं रेट बतला दिया हूँ। अगर आप एक दिन के लिए रुकना चाहते हैं नाइट में तो आप बिल्कुल रुक सकते हैं यहाँ पे। गाइस जो ये एरिया है ना काफ़ी सुंदर सा लग रहा है और उस साइड में जैसे यहाँ पे रखा हुआ है ना वैसे भी उस साइड के एरिया में रखा हुआ है। और जो पानी का जो कलर है ना, मतलब पेड़ की वजह से पूरे मतलब आसमान और पेड़ की वजह से ना क्या ब्लू कलर लग रहा है, आप देख सकते हैं। ड्रोन कैमरा रहता है ना तो आपको अच्छे से दिखलाता। और बोटिंग वगैरह करना चाहते हैं तो बोटिंग भी कर सकते हैं, है ना, खूबसूरत से लग रहा है, आप देख सकते हैं।
उस साइड भी अगर आप लोग जाना चाहते हैं तो आप उस साइड भी जा सकते हैं। इसका जो एरिया है ना, काफ़ी बड़े एरिया में फैला हुआ है और चारों तरफ पानी ही पानी नज़र आ रहा है। अब ये वाला जो एरिया है मैंने कवर कर लिया है, अब उस साइड के एरिया में आप लोग को मैं लेकर जा रहा हूँ। बहुत ही खूबसूरत जगह है। अगर आप यहाँ पे आना चाहते हैं बिल्कुल आप यहाँ पे आ सकते हैं फैमिली के साथ में, दोस्त यार के साथ में। और यहाँ पे अगर पार्टी करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल उस साइड के एरिया में बिल्कुल पार्टी कर सकते हैं। तो उस साइड में है एरिया पार्टी करने के लिए, जैसे कि सामने नज़र आ रहा है। इस वाले रास्ते से हम लोग आए हुए हैं और आने के टाइम सबसे पहले हम लोग ये वाला रास्ते पर गए हुए थे। तो आप लोग को वो वाला एरिया मैं आप लोग को दिखला चुका हूँ। बहुत ही प्यारा सा जगह है, कॉटेज भी बना हुआ है। कॉटेज में अगर आप रुकना चाहते हैं तो आप बिल्कुल रुक सकते हैं, फैमिली के साथ यहाँ पे आ सकते हैं। टापू भी बना हुआ है खूबसूरत सा। और इसी रूट से वापस हम इस जगह पर आए हुए हैं। और उसके बैक साइड मतलब दूसरे साइड में, इस साइड के एरिया में जो दिखाई दे रहा है ना, इस साइड के एरिया में जाने के लिए यहाँ से रास्ता बना हुआ है। तो इसी के थ्रू अपने को आगे बढ़ना है। तो चलिए आप लोग को मैं दिखलाता हूँ उस साइड का एरिया। इस वाले रूट से हम लोग आए हुए हैं और इस तरह से आप बिल्कुल यहाँ से आ सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है Jal Vihar Buka में आपका स्वागत है। यहाँ पे लिखा हुआ है Jal Vihar Buka परिसर के अंदर किसी भी प्रकार का वीडियो शूटिंग करने का दर 1000 प्रतिदिन है। तो यहाँ पर भी आप रुक सकते हैं। उधर स्टॉल लगे हुए हैं खाने पीने से रिलेटेड, वहाँ पे स्टॉल लगे हुए हैं। उधर छोटा सा गार्डन भी बना हुआ है। सामने में ये है देखिए बोटिंग है, ज़्यादा तो नहीं है यहाँ पर, दो चार ही नज़र आ रहा है इस साइड के एरिया में। और ये भी बना हुआ है कॉटेज रुकने के लिए। तो यहाँ आते हैं फैमिली वाले, सब रुकते हैं। यहाँ पे लगभग वही 10 से 12 लोग बैठ सकते हैं और खूबसूरत सा जगह है। उस साइड के एरिया में मैं आप लोग को लेकर गया हुआ था ना, तो वहाँ से मैं आप लोग को इस तरफ का एरिया दिखलाया था। और उधर का एरिया आप देख सकते हैं, काफ़ी सुंदर सा लग रहा है, प्यारा सा जगह है, आप देख सकते हैं। थोड़ा छोटा छोटा करके यानी बहुत सारे रुकने की व्यवस्था है, तो आप बिल्कुल यहाँ पे रुक सकते हैं।
इस मैं अभी हूँ बोटिंग वाले सेक्शन में, तो पीछे बोटिंग हो रहा है। तो बोटिंग अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ पे बोटिंग कर सकते हैं। आप दोस्त यार के साथ आना चाहते हैं या फैमिली के साथ आना चाहते हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पे इंजॉय कर सकते हैं। कुछ फैमिलीज यहाँ पे पहुँचे हुए हैं, पीछे साइड में आप देख सकते हैं।
ये देखिए फ़ोटो क्लिक करवा रहे हैं, मस्त। यहाँ पे लिखा हुआ है प्लास्टिक का उपयोग ना करे करके, लेकिन कुछ लोग तो किए हुए हैं। वहाँ पर मैं देखा हूँ काफ़ी सारे प्लास्टिक पड़े हुए थे। और ये जगह देखिए मस्त बना हुआ है।
मैं आप लोग को उस जगह पर लेकर गया हुआ था बोटिंग वाले सेक्शन में। अब इस साइड के एरिया में अपन चलते हैं। यहाँ पे पुल भी बना हुआ है और ये पुल जो बना हुआ है आप देख सकते हैं लकड़ी का है पूरा, तो इसी के ऊपर अपने को चलना है। तो अच्छा है, वैसे तो ठीक ठाक लग रहा है बट थोड़ा सा रिस्की है। और ये जगह देखिए काफ़ी सुंदर सा लग रहा है। यहाँ पे ना आज ज़्यादा लोग नहीं पहुँच पाए हैं। मैं भैया से पूछा हूँ तो बतला रहे थे कि यहाँ पे वही वेकेशनल मतलब छुट्टी के दिन ही आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। बाकी जैसे आपका मंडे है, ट्यूसडे हो गया, सैटरडे को तो बिल्कुल मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन उसके 3 से 4 दिन नॉर्मल से मिलेगा आपको। इधर भी है देखिए झूला वगैरह भी लगा हुआ है, देखते हैं क्या चीज़ है। और ये सामने का एरिया देखें, सुंदर सा ये गेट बना हुआ है, घोड़े भी नज़र आ रहे हैं सामने साइड में। रात्रि 9 बजे के बाद प्रवेश वर्जित है, तो आप रात में यहाँ पे नहीं आ सकते। यहाँ पर देख सकते हैं टिकट दर, तो सारे डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो आप पॉज करके देख सकते हैं। आप जो भी करना चाहते हैं आप यहाँ से भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, तो आप पढ़िए। और इधर है सामने में घोड़े नज़र आ रहे हैं। अगर यहाँ पे घोड़े की सवारी करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएगा टिकट। और ये पार्क बना हुआ है, खूबसूरत सा ये पार्क है। ये देखिए इधर मस्त बना हुआ है बैठने के लिए, तो आप कुछ देर के लिए यहाँ पे बैठ सकते हैं। गार्डन तो खूबसूरत सा लग रहा है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ट्रम्पोलाइन 20 रुपया, समय 10 मिनट, आपको 10 मिनट तक कराया जाएगा। उधर भाई लोग बैठे हुए हैं। इस साइड देखते हैं क्या है सामने का area. Hasdeo room garden, Rashi garden करके लिखा हुआ है। नक्षत्र गार्डन जाने का रास्ता। यहाँ पे झूला सेक्शन है छोटा सा, ज़्यादा बड़ा तो नहीं है। ये देखें इस एरिया में है, अब टूटा हुआ है ये वाला ठीक है, झूलना काफ़ी सुंदर सा लग रहा है। तो मैं इस वाले सेक्शन में आ चुका हूँ। ये वाला सामने का एरिया है, ग्लास वाला सेक्शन है, तो एक ग्लास हाउस के नाम से इसको जानते हैं। यहाँ पे छोटा सा मस्त बना हुआ है बैठने के लिए। यहाँ पे सब खाना बनाया जाता लगता है। देखो साफ सफाई भी चल रहा है इस साइड के एरिया में। उस तरफ पूरे गार्डन बना हुआ है, मतलब पिकनिक स्पॉट भी है, कुछ लोग वहाँ पे बैठे भी हुए हैं। और ये वाला जो एरिया है मैं आप लोग को दिखलाया था, ये वाला सामने का जो एरिया है झूला सेक्शन है, ज़्यादा बड़ा तो नहीं है, एक दो ही झूला है यहाँ पे मुझे दिखा है। तो इस वाले रास्ते से मैं आया हूँ। अब चलिए आप लोग को दिखलाता हूँ पास से। वैसे तो अंदर जाने के लिए परमिशन नहीं है, आपको बाहर से ही दिखला देता हूँ ग्लास हाउस को। और ये खूबसूरत सा ये लग रहा है पेड़, बहुत ही प्यारा लग रहा है। और ये कौन सा पेड़ बताऊँ, आम का पेड़ है ये। और डैम के पास में ना ये मतलब बनाया है ना, तो काफ़ी सुंदर सा लग रहा है। यहाँ पे ज़्यादातर लोग शनिवार है और आपको रविवार को दिखाई देंगे। तो ये वाला जो एरिया आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर सा लग रहा है। तो ये है ग्लास हाउस, आप देख सकते हैं। अभी तो फिलहाल के लिए सामने का जो गेट है बंद है और हम लोग को अभी कोई परमिशन नहीं है।
बाकी उस तरफ का एरिया मैं आप लोग को दिखलाया था और ये वाला एरिया में अपन चलेंगे। यहाँ पे पार्क जैसा बना हुआ है तो आप लोग को भी दिखला देता हूँ मैं।
अभी हम लोग चल रहे हैं पार्क का साइड में घूमने के लिए और बहुत ही खूबसूरत जगह है। अगर आप आना चाहते हैं आप बिल्कुल आ सकते हैं Buka Lake में। तो चलिए इस साइड के एरिया में चलते हैं और आप लोग को दिखलाते हैं क्या क्या देखने को मिलेगा। बाकी जगह मैं आप लोग को दिखला दिया हूँ, इस साइड के एरिया में आप लोग को मैं दिखलाया हूँ। अब इस साइड के एरिया में अपन चलते हैं।
यहाँ पर बना हुआ है वॉशरूम बना हुआ है, अगर आप यहाँ आते हो तो आप यहाँ पे बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। ये है पार्क का एरिया, काफ़ी सुंदर सा ये गेट बना हुआ है, आप देख सकते हैं। सामने में पूरा पेड़ नज़र आ रहा है। पार्क का एरिया कैसा है आपको दिखलाते हैं, तो आप हमारे वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। ये Buka Lake का एरिया ही है, अगर यहाँ पे आते हैं ना तो आपको ये सारे जगह देखने को मिलेगा। कुछ फैमिलीज यहाँ पे पहुँचे हुए थे, जस्ट अभी उस साइड के एरिया में गया हुआ है। और ये देखिए कैसा लग रहा है, आप कमेंट करके मुझे बताइएगा। यहाँ पे मस्त बनाया हुआ है बैठने के लिए सामने में, ये देख सकते हैं। तो कुछ देर आप बैठ सकते हैं। उस साइड भी चबूतरा बना हुआ है, तो उसको भी आप लोग को दिखलाने वाला हूँ। ये सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है जिला खनिज न्यास संस्थान मद से निर्मित संरचना Buka। यहाँ पर भी रूम है, यहाँ पे 3 रूम है, एक रूम है, 2 रूम है, एक तीसरा रूम है। यहाँ पर सामने गद्दा नज़र आ रहा है, यहाँ पे लगा हुआ है सोलर पैनल। और ये देखिए सामने काफ़ी खूबसूरत सा लग रहा है। तो इस साइड से आप लोग को दिखाते हैं यहाँ का एरिया काफ़ी सुंदर सा लग रहा है, पूरे दूर तक नज़र आ रहा है, पूरा पहाड़ी पहाड़ नज़र आ रहा है। काफ़ी सुंदर सा जगह है ये। तो ये देखिए रूम भी बना हुआ है, आप देख सकते हैं, सुंदर सा है। बट मैं अंदर तो नहीं दिखला पाऊँगा, यहाँ पे ताला लगा हुआ है। और ये जगह देखिए काफ़ी सुंदर सा है।
ये जो जगह है ना कटघोरा से लगभग वही 20 से 25 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है। अगर यहाँ पे आप आना चाहते हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पे पहुँच सकते हैं। बहुत अच्छी जगह है और काफ़ी खूबसूरत सा है। यहाँ पे गार्डन भी है, आपका जो झूला सेक्शन भी है बच्चों लोग के लिए है। यहाँ पे बोटिंग की व्यवस्था भी है, यहाँ पे रूम भी है, सारे हर एक चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। Jal Vihar Buka का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए चलते हैं और आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।